ठीक है, करें शुरू। ए किसी काम को इक्यावन दिनों में कर सकता है और बी उसे चौंतीस दिनों में कर सकता है। समान कार्य को पूरा करने में लगने वाला समय ज्ञात कीजिए यदि वे वैकल्पिक दिनों में कार्य करते हैं और एक कार्य शुरू करता। वैकल्पिक का मतलब होता है एकांतर क्रम में, एक दिन छोड़कर एक दिन। तो देखिए यहाँ ए किसी कार्य को कितने समय में करता है? इक्यावन दिनों में, और बी किसी कार्य को चौंतीस दिनों में। दोनों का जो एलसीएम है हमें पता ना, सत्रह सत्रह दिना चौंतीस, सत्रह तीन इक्यावन, सत्रह दिना चौंतीस, यानी छः को सत्रह से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? एक सौ दो आ जाएगा। इक्यावन का भाग देंगे कितनी बार जाएगा? दो बार, और यहाँ तीन बार। एफिशिएंसी आ चुकी है, ये आ गई हमारे पास एफिशिएंसी, और ये क्या आ चुका है? वर्क। एलसीएम ही हमारा क्या कहलाएगा? कार्य कहलाएगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पर बोला गया है कि ए और बी वैकल्पिक रूप से कार्य करते हैं। इसका मतलब पहले कौन करेगा? ए, उसके बाद में बी। इस तरीके से एक दिन छोड़कर एक दिन करते हैं। कार्य की शुरुआत कौन करता है? ए। तो सबसे पहले मैंने ए लिया है। अब देखिए यहाँ ये एक दिन की बात हो रही है, कितने दिनों की बात हो रही है? एक दिन की बात हो रही है, एक दिन की बात हो रही है। तो एक दिन और एक दिन कितना हो गया? दो दिन हो गया। दो दिन में कितना कार्य बताओ? दो दिन में पांच कार्य, दो दिन में पांच कार्य हो गया। ऐसे करते हैं यहाँ पर ये राउंड कितनी बार चलाएंगे हम लोग? बीस बार चलाएंगे। ये राउंड चलेगा बीस बार, यानी कुल मिला के हमें चालीस दिनों में कितना कार्य कंप्लीट हो जाएगा? यहाँ पर सौ कार्य कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, सौ कार्य कंप्लीट हो चुका। वापस नंबर किसका आएगा राउंड में? एक का। कितना कार्य करेगा? एक दिन में दो काम कर देगा। एक दिन में कितना काम करेगा? दो। तो कुल मिला के एक सौ दो कंप्लीट हो चुका वर्क। यहाँ टाइम कितना लगा? इकतालीस दिन। कितने दिन? इकतालीस दिन। तो यहाँ हमारे पास आंसर क्या आएगा? डी ऑप्शन आ जाएगा। करते हुए वैकल्पिक दिनों में कार्य करते हैं तो कार्य कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा? कौन कौन है? रवि और सुमंत। रवि कितने दिनों में? चालीस दिनों में, और सुमंत पचास दिनों में। अच्छा, एलसीएम क्या आएगा? एलसीएम दो सौ आएगा। एलसीएम क्या आएगा? दो सौ आएगा। अब देखिए यहाँ चालीस का भाग देंगे कितना आएगा? पाँच। पचास का भाग देंगे चार। ये क्या आ गई अपने पास? एफिशिएंसी। और ये क्या आ चुका है? वर्क। ये आ चुका है। इस बार भी क्या हो रहा है? वैकल्पिक रूप से कार्य करते हैं। और कार्य की शुरुआत कौन करता है? रवि से। पहले रवि और फिर, अच्छा मुझे बताओ रवि एक दिन में कितना कार्य करेगा? पाँच। और सुमंत कितना? चार। तो हम लोगों को पता लगा कि यहाँ पर दो दिन में कितना कार्य होगा। दो दिन में कितना कार्य हो जाएगा? पाँच और चार नौ। इस नौ का भाग देंगे तो ये राउंड कितनी बार चलाएंगे हम लोग? नौ दूनी अट्ठारह, नौ एकम नौ, इक्कीस बार चलेगा क्या? पहले राउंड चलाएंगे ना हम लोग यहाँ पर, तो ये कितनी बार चल रहा है? बाईस बार चल रहा है क्या? बाईस बार चल रहा है। तो कितना आएगा बताओ, कितने दिन हो गए? चौवालीस दिन। चौवालीस दिन में कितना कार्य हो गया? एक सौ अट्ठानवे कार्य हो चुका। अब किसका नंबर आएगा? काम कितना बचा हुआ है? दो, दो कार्य और बचा हुआ है। नंबर किसका है? रवि का। रवि बोलता है समय निकालने का तरीका हम लोग जानते हैं, वर्क अपॉन एफिशिएंसी। और काम कितना ही करवाना है अब अपने को? दो ही करवाना है, लेकिन एफिशिएंसी कितनी है रवि की? पाँच। तो दो बटे पाँच दिन। तो कुल मिला के समय कितना लगा? चौवालीस सही दो बटे पाँच दिन। कौन सा आंसर आएगा यहाँ पर? कौन सा ऑप्शन होगा? डी ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है। पी, क्यू और आर एक कार्य को क्रम से बीस, तीस और साठ दिनों में कर सकते हैं यदि हर तीसरे दिन क्यू और आर द्वारा पी की मदद की जाती है। कौन से दिन? हर तीसरे दिन। तो काम को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे? कब पूछा है? दो हज़ार तेईस में SSC GD में। तो क्या आएगा बताओ यहाँ? पी बीस दिनों में और क्यू तीस दिनों में और आर साठ दिनों में। एलसीएम ले लेंगे, कितना आएगा एलसीएम? एलसीएम साठ ही आएगा। बीस का भाग देंगे, तीस का भाग देंगे, साठ का भाग देंगे एक बार। अब देखिए यहाँ पर कितने दिन काम होगा? तीन दिन। कितने दिन? पहले पी करेगा पहले दिन, फिर दूसरे दिन भी पी करेगा, तीसरे दिन पी की सहायता कौन कौन करेगा? क्यू और आर। ये एक एक दिन का काम है। कितने दिन का काम है? एक एक दिन का काम है, एक एक दिन का काम है। बताओ यहाँ से पहले दिन पी ने कितना काम किया होगा? पहले दिन पी ने यहाँ तीन कार्य किया होगा, दूसरे दिन भी, तीसरे दिन तीनों ने कितना काम किया होगा? छः। इस प्रकार से तीन दिन में काम कितना हुआ?
बारह कार्य हो चुका है। कितने राउंड चलाएँगे ऐसे? पाँच। कितना कार्य हो चुका है इधर? तो काम पूरा हो चुका था, समय कितना लगा है यहाँ पर? पंद्रह दिन। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। हो जाएगा। जब आशीष एक निश्चित कार्य पूरा करता है तो उसे सत्तर रुपये का कुल वेतन मिलता है। जब कनिका समान कार्य पूरा करती है तो उसे एक सौ पैंसठ रुपये का कुल वेतन मिलता है। आशीष और कनिका की दैनिक मजदूरी तीन पॉइंट पाँच रुपये और पाँच पॉइंट पाँच रुपये हैं। यदि वे दोनों इसे एक साथ करते हैं तो कार्य की लागत क्या है? दोनों इसे एक साथ करते हैं तो कार्य की लागत क्या है? देखो यहाँ पर दैनिक मजदूरी दे रखी है आशीष और कनिका की, क्या क्या है बताओ?
तीन पॉइंट पाँच पाँच पाँच
कितना?
तीन पॉइंट पाँच
जब आशीष एक निश्चित कार्य पूरा करता है और सत्तर दिन में कुल वेतन सत्तर रुपए का कुल वेतन उसको मिलता है। जब कनिका समान कार्य करती है तो उसे एक सौ पैंसठ रुपये का कुल वेतन मिलता। आशीष और कनिका की दैनिक मजदूरी है ना। हम लोग समय निकालने का तरीका पहले से ही जानते हैं, वर्क अपॉन एफिशिएंसी होता है। क्या यही होता है? क्या क्या होता है वर्क अपॉन एफिशिएंसी? तो सबसे पहले समय निकालेंगे आशीष का। वर्क मतलब कितने रुपए मिल रहे हैं आशीष को? सत्तर रुपए। और एक दिन में एफिशिएंसी का मतलब एक दिन में, एक दिन के मजदूरी कितनी है बताओ यहाँ? तीन पॉइंट पाँच। तो कितना आ जाएगा? पैंतीस दुना सत्तर, कितना आ जाएगा बताओ? दो बीस आ जाएगा क्या? पॉइंट हटा देना, पॉइंट जीरो और आ जाएगा। कितना आ जाएगा? बीस। यानी कितने दिनों में कर देंगे बताओ? बीस दिन में। कितने दिन में? बात क्लियर है क्या? इसी प्रकार से हम लोग फिर से निकालेंगे। यहाँ पर किसकी मजदूरी निकालेंगे? कनिका की। वही वर्क अपॉन एफिशिएंसी। कितना पे, कितना पैसा मिलता है? एक सौ पैंसठ रुपये। और मजदूरी कितनी है एक दिन की? पाँच पॉइंट पाँच। पॉइंट हटा दो, दस बटे पचपन, काट दो अब तो इसको, पाँच दूनी दस, ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह पंजे पचपन, कितना आएगा? तीस, तीस दिन। बात समझ में आई क्या? अब क्या बोला, यदि वे दोनों एक साथ कार्य करते हैं तो कार्य की लागत क्या है? यदि वो एक साथ कार्य करते हैं तो कार्य की लागत क्या है, ये आपसे पूछा गया है। यहां पर आशीष कितना समय ले रहा है? बीस। और कनिका तीस दिन ले रहे हैं क्या?
तीस दिन। Yes sir.
ठीक है, देखो यहाँ से मैं ले रहा हूं एम वन डी वन लगा दूं क्या, बराबर M two D two upon W two. अब लगाइए, बताओ आशीष एक अकेला व्यक्ति है,
Yes sir.
आशीष, ठीक है, तो आशीष के लिए एफिशिएंसी भी ले सकते हो आप, लेना चाहो तो ले सकते हैं। एफिशिएंसी आशीष है और यहाँ दोनों आएंगे। एफिशिएंसी क्या आ रही है दोनों की बताओ, यहाँ पर एफिशिएंसी भी निकालेंगे आशीष और कनिका की, तीन पॉइंट पाँच और पाँच पॉइंट पाँच, काटेंगे इसको सात और ग्यारह, ये आ जाएगी इनकी एफिशिएंसी। ठीक है, अब बताओ यहाँ पर एफिशिएंसी आशीष की कितनी है? सात, और कितने समय में कर देता है ये? बीस दिनों में, और कितना कार्य करता है बताओ, कितना? सत्तर करेगा, सत्तर रुपये मिलेगा कार्य तो। और इधर देखिए यहाँ पर कौन कौन आएगा, आशीष और कनिका दोनों आएंगे, आशीष और कनिका दोनों आएंगे। आशीष के लिए एफिशिएंसी सात, कनिका के लिए ग्यारह। अब समय चाहिए दोनों को मिला के कितना समय लग रहा है, तो बताओ यहाँ पर दोनों को मिला के कितना समय लग रहा है, ए और कनिका को, आशीष और कनिका को बीस, तीस, एलसीएम लीजिए कितना आएगा साठ, बीस तिया साठ, तीस दूनी साठ, दोनों को मिला के समय कितना लग रहा है बताओ, साठ बटे पाँच, कितने बारह, ये बारह दिन लगेंगे, सही है। तो कार्य की लागत क्या आ रही है ये देखिए यहाँ पर पूछा गया है डब्लू टू, ठीक है, ऐसे करेंगे। अब देखिए यहाँ सात से काटेंगे कितना, दस, जीरो से जीरो, दो का भाग देंगे छः, डब्लू टू बराबर कितना आ जाएगा बताओ, कितना आ जाएगा, यहाँ पर कितना हो गया अठारह, अठारह इंटू छः कितना हो जाएगा, तो कार्य कितना है अठारह छः की एक सौ आठ, एक सौ आठ रुपये। तो कार्य की लागत क्या आ जाएगी बताओ, एक सौ आठ रुपये। क्या ये बात समझ में आ गई सभी को? संजू एक कार्य को कितने दिन में कर सकता है? संजू एक कार्य को सत्रह दिन में कर सकता है और रोहन उसी कार्य को अड़सठ दिन में कर सकता है। समान कार्य को पूरा करने में कितना समय लगेगा यदि वे बारी बारी से कार्य करें? संजू पहले आरंभ करता है, पहले संजू करता है सत्रह दिन में, बाद में रोहन करता है अड़सठ दिनों में। बताओ एलसीएम कितना आएगा, अड़सठ, सत्रह का भाग देंगे, अड़सठ का भाग देंगे, ये क्या आई एफिशिएंसी, और ये क्या है वर्क है, ठीक है कि नहीं है। इसके बाद मुझे बताओ दोनों एकांतर क्रम में कार्य करते हैं कि नहीं करते हैं? ये एक दिन में कितना, ये एक दिन में, मुझे बताओ टोटल दो दिन में कितना काम हुआ बताओ, दो दिन में पाँच, राउंड कितने लगेंगे, पाँच का भाग दो कितना, तेरह, दोनों तरफ किससे गुणा करेंगे तेरह। छब्बीस दिन में कितना कार्य कंप्लीट हो जाता है इस तरह से राउंड काटते हैं तो ठीक है, कितना? पैंसठ। लेकिन एक बात ध्यान देना, यहाँ पर कार्य की शुरुआत कौन कर रहा था? संजू। अब देखिए राउंड तो काट लिया आपने, क्या कर लिया? राउंड तो काट लिया। इसका मतलब आप पहले से इधर से जा रहे थे, किधर से जा रहे थे? पहले एक फिर चार, सही है कि नहीं है? काउंटिंग इधर से हो रही है, मैंने लिख दिया तो इसका मतलब काउंटिंग इधर से हो रही है। अब बताओ राउंड तो तेरह कट गए, वापस किसका नंबर आएगा? संजू का। किसका आएगा? तो फिर तो सही लिखा है, संजू का आएगा। तो संजू की एफिशिएंसी कितनी है? चार। काम कितना करना है अपने को? अरे तीन ही करना है ना। तो समय निकालने का तरीका वर्क अपॉन एफिशिएंसी आती है। वर्क कितना? तीन, एफिशिएंसी कितनी? चार। समय कितना लगा बताओ? छब्बीस सही तीन बटे चार। इसको और थोड़ा सही से डिटेल में लिखेंगे तो कितना आएगा? कितना आएगा? एक सौ, एक सौ सात बटे चार। कौन सा आंसर आएगा? बी ऑप्शन आ जाएगा। यदि छह पुरुष किसी काम को चार दिन में कर सकते हैं और तीन महिलाएं उसी काम को सात दिन में पूरा कर सकती है, तो उसी काम को आठ पुरुष और तीन महिलाएं कितने दिन में करने वाले हैं? तो एम वन डी वन लगाएंगे हम लोग, एम टू डी टू। बताओ कितने पुरुष? छह पुरुष। कितने दिन में? बताओ कितनी महिलाएं कितने दिन में? बताओ यहाँ से कटते हैं तो काट दो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, बाकी आठ आदमी बराबर कितने हो गए? सात महिलाएं। बताओ आदमियों का अनुपात महिलाओं का एम अनुपात डब्लू, क्या ये सही है क्या? एम के लिए कितना आएगा रेशियो? सात। डब्लू के लिए यहाँ पर पहली बार ऐसा हुआ है कि यहाँ पर पहली बार एक ऐसा क्वेश्चन आया जिसमें महिलाओं की एफिशिएंसी क्या है काम करने की ज़्यादा, और बताओ पुरुषों की क्या है कम। क्लियर है? अब बताओ यहाँ पर वापस से लिखेंगे एम वन डी वन बराबर क्या बड़ा होगा? M three D three. अब बताओ एम वन मतलब व्यक्ति कितने हैं? पहले कोई भी शर्त ले लो, छः पुरुष कितने दिनों में? चार दिनों में। इसके बाद में कितने पुरुष? आठ पुरुष और तीन महिलाएं। कितने दिन में? यही पूछा है, यही पूछा है। बताओ यहाँ पर एम के स्थान पर क्या लिखूंगा? सात। एम के स्थान पर सात, डब्लू के स्थान पर, डब्लू के स्थान पर आठ, सात छः की बयालीस गुणा चार बराबर सात आठू छप्पन, आठ तिया चौबीस, कितना आएगा बताओ? अस्सी। अस्सी गुणा डी थ्री। काट दें क्या अब हम लोग? काट देते हैं। किससे काटेंगे? चार से। कितना आएगा? बीस। और किससे काटेंगे? दो से काटेंगे। कितना? दस, दो से इक्कीस। बताओ डी थ्री कितना आया बताओ? इक्कीस बटे दस। इक्कीस बटे दस कौन सा आएगा बताओ? बी ऑप्शन आ जाएगा। क्लियर है?
ये 315 पुरुषों के लिए 48 दिन का भोजन भंडार पर्याप्त है। 45 और पुरुष शामिल हो जाए तो वही भोजन भंडार कितने दिन और चलेगा? एम वन डी वन बराबर एम टू और डी टू। तीन सौ पंद्रह पुरुष आ जाएँगे, कितने दिनों का भोजन है? 48। कितने व्यक्ति और आ गए? 45। तो 45 और आ गए तो 315 प्लस 45। और ये पूछा गया कि भोजन और कितने दिन चलेगा, तो चला दीजिए कितने दिन चलेगा। 315 गुणा 48 ऐसे ही रखो, कितना आएगा? 10, 4, 5 और 1 6, 360 हो जाएँगे। क्या काटना है? क्या काट दो, किससे काटेंगे? 12 से, 12 चौक 48, बारह तिया छत्तीस, और थोड़ी काटेंगे, काटेंगे 5 से काट दूं, पाँच छः का तीस, पाँच छः का तीस, पाँच ती पंद्रह, दो से तीन से काट दें क्या? काट दो, दो से काटेंगे तो तीन, दो से काटेंगे दो, तीन से और काट दो, तीन एक तीन, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, इक्कीस दूना बयालीस। कितना समय लगा? बयालीस। कौन सा आंसर आया? D option. तीन पुरुष और दो महिलाएँ कार्य को 120 बटा तेरह दिनों में पूरा कर सकते हैं। दो पुरुष और तीन महिलाएँ उसी कार्य को 10 दिन में पूरा कर सकती है। एक पुरुष और एक महिला कार्य आरंभ करते हैं और 12 दिनों के बाद एक और पुरुष कार्य में शामिल हो जाता है। तीन और दिनों के बाद कार्य को अगले ही दिन पूरा करने के लिए अधिक पुरुषों या महिलाओं को शामिल करने का निर्देश दिया जाता है। निर्देश के अनुसार कार्य को पूरा करने के लिए न्यूनतम कितने पुरुष, कितने और पुरुष या महिलाओं को लगाया जाना चाहिए, यह आपसे पूछा गया है। मैं ये जानता हूँ कि तीन पुरुष और दो महिलाएं कार्य को कितने दिन में करती हैं? तीन पुरुष और दो महिलाएं कितने दिन में?
एक सौ बीस बटे तेरह।
एक सौ बीस बटे तेरह। इसी प्रकार से दो पुरुष, दो पुरुष, दो पुरुष और तीन महिलाएं इसी कार्य को कितने दिन में?
तीन महिलाएँ। तीन महिलाएँ।
दस दिन में कर देते हैं। अब हम लोग यहाँ काट देते हैं जीरो से जीरो और नीचे तेरह ही है, बिल्कुल क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इसको, बारह को तो इधर गुणा करो, बारह तिया छत्तीस, बारह दुना चौबीस बराबर तेरह दुना छब्बीस, तेरह ती उनचालीस, ऐसे आ जाएगा। ये एम इस तरफ और डब्लू इस तरफ जाएंगे।
गए तो देखिए यहाँ पर कितना बचा बताओ, ये इस तरफ आएंगे तो कितने बच गए, दस आदमी बराबर चौबीस उस तरफ जाएंगे, कितने आ जाएंगे, पंद्रह महिलाएं, और काटेंगे पाँच ती पंद्रह, पाँच दूनी दस, आदमियों की एफिशिएंसी और महिलाओं की एफिशिएंसी, एम अनुपात डब्लू बराबर कितना आएगा बताओ, तीन अनुपात दो, ये हो चुका है। ठीक है, अब आगे देखो, एक पुरुष और एक महिला कार्य आरंभ करते हैं, एक पुरुष और एक महिला कार्य आरंभ करते हैं, हैं। तो पहले तो हम लोग क्या करते हैं, यहां पर कार्य देख लेते हैं, कार्य है कितना, कार्य है कितना, सही है। तो देख लीजिए यहां पर कार्य है कितना, कार्य कैसे निकालते हैं, तो तीन पुरुष और दो महिलाएं कितने दिन में करते हैं, सॉरी ये ले लीजिए, यहां से निकल जाएगा कार्य आपका, चाहे इसी यहाँ ऊपर से या नीचे से, एक ही कार्य है, तो नीचे वाली कंडीशन ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पर लिखेंगे दो पुरुष और तीन महिलाएं कितने दिन में करती हैं, दस दिन में। तो यहाँ पर इनकी एफिशिएंसी कितनी है, इसकी तीन, इसकी दो, तीन दूनी तीन दूनी छः और छः बारह इंटू दस एक सौ बीस मेरे पास क्या आई बताओ, कार्य आया। एक सौ बीस क्या आया बताओ, कार्य आ चुका है। ठीक है, अब इस कार्य को कौन कौन करने वाला वो देख लेते हैं। ठीक है, एक सौ बीस कार्य करना ये तो पता लग गया अपने को, यही कार्य कौन कौन करने वाला है। अब देखिए शुरुआत में इन्होंने बोला कि एक आदमी और एक पुरुष, एक आदमी एक पुरुष, एक आदमी और एक महिला, है ना, एक आदमी और एक महिला कितने दिनों तक करते हैं, पहले तो बारह दिनों तक। ठीक है, इसके बाद में क्या हुआ कि यहां पर एक पुरुष और आ गया, तो कितने पुरुष हो गए, दो पुरुष एक महिला, यही है। कितने दिनों तक करते हैं, तीन दिनों तक। अब हमें आगे की शर्त को देखना है और इसका पता कब लगेगा, पहले इनको हल करेंगे तभी पता लगेगा, है ना, कि यहां पर दे दिया गया है कि कितने पुरुष और अधिक जोड़े जाए अगले ही दिन, यानी दिन क्या रहेगा, एक, है ना। तो पुरुष कितने लिए जाए या महिला कितनी लिए जाए, या दोनों एक साथ ले सकते हैं, दोनों में से ये भी दे रखा है ना ऑप्शन में, है ना, हाँ आइदर और। अब देख लेते हैं, तो पहले तो हम लोग यहीं तक कर लेते हैं कि कितना काम कंप्लीट हो चुका है। तो बताओ यहाँ एम के स्थान पर क्या लिखूंगा, समझ जाएंगे क्या, दिख जाएगा। और डब्लू के स्थान पर दो, एम के स्थान पर डब्लू के स्थान पर, बढ़िया, तीन एकम तीन, दो एकम दो, तीन और दो पांच को बारह से गुणा करेंगे, साठ कार्य हो चुका है, है ना। मैं डायरेक्ट करूंगा क्योंकि फिर बड़ा हो जाएगा। तीन और दो पाँच, पाँच ती तीन दूनी छः, छः और दो आठ, आठ तिया चौबीस कार्य हो चुका है। तो कुल मिला के अब तक कंप्लीट कितना हुआ? चौरासी। कितना शेष बच गया? शेष तो देखो यहाँ 120 माइनस चौरासी कितना बच गया? कितना बच गया? तो क्या यहाँ पर अगर मैं देखिए यहाँ ऑप्शन में दे रखा है, पहला ऑप्शन है चौदह महिलाएँ, क्या चौदह महिलाएँ इतना कार्य कर पाती है? देख लेते हैं कितनी महिलाएँ। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अपने पास शेष कार्य कितना हुआ? छत्तीस। अब इसको और कितने पुरुष या कितने महिलाएँ करेंगे, तो हमारे पास पहले से ही कितने पुरुष है देख लो यहाँ पर हैं। फिर ये बोला गया है कि पूरा करने के लिए अधिक पुरुषों या महिलाओं को शामिल किया करने का निर्देश दिया जाता है। कितने और पुरुष या महिलाओं को और शामिल करने की बात हो रही है। तो अगर हम लोग यहाँ चौदह महिलाएँ और ले लेते हैं, ठीक है, तो कितना हो जाएगा? दो पुरुष और पंद्रह महिलाएँ। एफिशिएंसी रखेंगे, पुरुषों की कितनी है एफिशिएंसी? तीन, महिलाओं की कितनी है? महिलाओं की दो। तो कितने हो गए बताओ? छः प्लस तीस कितने हो जाएँगे? छत्तीस। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर बचा हुआ कार्य कितना था? छत्तीस। तो न्यूनतम कितने, केवल कितने पुरुषों को रखा, कितनी महिलाओं को रखा जा सकता है? चौदह महिलाओं को। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा। ए और बी एक कार्य को 21 दिनों में कर सकते हैं, बी और सी इसे 24 दिनों में कर सकते हैं, ए और सी मिलकर इसे 33 दिनों में कर सकते हैं। ए और बी कितने दिनों में? 21। बी और सी और ए और सी 33 दिनों में कर सकते हैं। ऐसे करके हम लोग इनका क्या लेंगे? एलसीएम। बोलो एलसीएम क्या आएगा? तो देखिए यहाँ 21, 24 और 33, इनको हम लोग काटेंगे किससे? तीन से। तीन सात इक्कीस, तीन आठ चौबीस, कितना आएगा? ग्यारह। अभी कोई भी संख्या आपस में कटती नहीं है, तो इसका मतलब इनका गुणा ही होगा और साथ में और किससे गुणा करना पड़ेगा? तीन से। यही हमारा क्या होगा? एलसीएम। क्या आएगा? एलसीएम। इसका मतलब क्या आएगा? यहाँ पर ग्यारह तिया तैतीस, तैतीस को सात से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? सात तिया इक्कीस, बाईस, तेईस। फिर आठ से और गुणा करेंगे तो कितना आएगा? आठ, आठ तिया चौबीस और आठ दूनी सोलह, सत्रह, अठारह। इसका मतलब कितना आया? एलसीएम कितना आया? अठारह सौ अड़तालीस। ये मेरे पास क्या आया बताओ? एलसीएम आया। क्या आया? एलसीएम। अब बात आती है इक्कीस का, इक्कीस का भाग देने पर यहाँ पर कितनी एफिशिएंसी आती है वो देख लेते हैं। अट्ठासी बार जा रहा है, चौबीस का भाग दो कितनी बार जा रहा है?
सतहत्तर बार जा रहा है क्या? ठीक है, तैंतीस का भाग दो कितनी बार जा रहा है? छप्पन बार। कितनी बार जाएगा? छप्पन बार ये जाएगा। अब देखिए यहाँ पूछा गया है तीनों मिलकर, तो सबसे पहले एफिशिएंसी निकालेंगे तीनों की, ए की, बी की और सी की। एफिशिएंसी कितनी आएगी? अट्ठासी, सतहत्तर और छप्पन को जोड़ के किसका भाग देंगे? दो का। यहाँ कितना आया बताओ? आठ, छः, चौदह, चौदह और सात इक्कीस, सात और पाँच बारह, बारह और आठ बीस, बीस और दो बाईस, बटे में दो, कितना आएगा? दो सौ इक्कीस बटे दो। मुझे निकालना है समय, क्या निकालना है? समय निकालना है। तो समय कितना आएगा? ए, बी और सी को कितना समय लगा है? ये तो आई है मेरे पास एफिशिएंसी और ये मेरा क्या है? वर्क। और बताओ यहाँ वर्क अपॉन एफिशिएंसी समय निकालते हैं इस तरीके से, वर्क आठ अठारह सौ अड़तालीस है और एफिशिएंसी दो सौ इक्कीस बटे दो है। ये दो तो ऊपर चला जाएगा, ये दो तो ऊपर चला जाएगा, तो आठ दूनी सोलह, चार दूनी आठ, एक नौ, अठारह दूना छत्तीस बटे दो सौ इक्कीस। अब बताया लगभग लगभग हमें आंसर देना है, तो लगभग लगभग कितने दिन में? सत्रह दिन में। कौन सा आंसर आएगा इसका? ए ऑप्शन आएगा। ए और बी मिलकर कोई कार्य बीस दिनों में करते हैं, जबकि बी अकेले पच्चीस दिनों में करता है। ए और बी मिलकर बीस दिनों में और बी अकेले पच्चीस दिनों में। यहां से दोनों का क्या लेंगे? एलसीएम। कितना आएगा? सौ। बीस पंजे सौ, पच्चीस चौका सौ। अब मुझे यहाँ बी की एफिशिएंसी, सॉरी किसकी एफिशिएंसी चाहिए? ए की। कैसे निकालेंगे? ए और बी में से किसको घटाऊंगा बताओ? बी को। ए और बी की एफिशिएंसी पाँच, इसमें से चार घटाऊंगा तो ए की एफिशिएंसी क्या आएगी? कितनी आएगी? एक आ जाएगी क्या? उसी कार्य को अकेले पूरा करने में ए को कितने दिन लगेंगे? ए को लगने वाला समय, समय बराबर वर्क अपॉन एफिशिएंसी। वर्क कितना है? हंड्रेड, एफिशिएंसी ए की एक, तो कितना आएगा बताओ? सौ दिन। हंड्रेड डेज हमारे पास क्या होगा? आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन होगा? सी ऑप्शन होगा। होगा। पी और क्यू मिलकर किसी कार्य को पंद्रह दिन में करते हैं। कितने दिन में करते हैं? पी क्यू से तीन गुना कुशल है। पी क्यू से तीन गुना कुशल है।
अगर ये एक है, अच्छा पी तीन गुना है ना, तो ये कितना होगा? तीन गुना। क्या आई ये? एफिशिएंसी। ठीक है, पी और क्यू मिलकर पंद्रह दिन में करते हैं पी और क्यू, तो वर्क निकालने का तरीका क्या होता है? Efficiency into time. Efficiency दोनों की कितनी है बताओ? चार, और दोनों को लगने वाला समय कितना है? पंद्रह। तो यहाँ पर एफिशिएंसी कितनी आई बताओ? यहाँ पर साठ ये आ चुकी है, सॉरी कार्य आ चुका है। अब बताओ पी को लगने वाला समय, पी को लगने वाला समय कैसे निकालते हैं? वर्क अपॉन एफिशिएंसी। वर्क कितना है? साठ, एफिशिएंसी कितनी है? तीन। कितने, कितना आएगा बताओ? कितना आएगा? बीस दिन। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा। ए और बी एक काम को क्रम से आठ दिन और सोलह दिन में कर सकते हैं। यदि बी से शुरू करते हैं, ए और बी एकांतर क्रम में करते हैं, तो कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा? ए और बी कितने कितने दिनों में करते हैं? आठ दिन और सोलह दिन। क्या आएगा इनका एलसीएम? सोलह आएगा। ठीक है, आठ का भाग दो, आठ दूनी सोलह, सोलह एकम सोलह। ये क्या आएगा बताओ? एफिशिएंसी। क्या आएगी? एफिशिएंसी। और ये क्या आएगा बताओ? वर्क आएगा। क्या आएगा? वर्क आएगा। क्लियर है? अब देखिए यहां से यदि बी से शुरू करते हैं, ए और बी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? ए और बी कर रहे हैं, ठीक है। बताओ पहले कौन कर रहा है? बताओ, बी से कर रहे हैं, तो पहले बी करेगा, तो पहले बी को लिख दो और बाद में ए को लिख दो। बी कितना काम करेगा पहले? एक, बाद में ए दो। तो कुल मिला के दो दिन में कितना कार्य हो रहा है? दो दिन में काम हो चुका है पहले तीन, तीन का भाग दो पांच बार, तो कुल मिला के पांच बार ये राउंड तो काट देंगे हम लोग। कितनी बार काट देंगे? पांच बार। कितना काम हो चुका है? कितने दिन में? दस दिन में। अब नंबर किसका आएगा? किसका आएगा? अच्छा बी का नंबर आएगा ना, बी कितना काम कर सकता है? ठीक है, अब देखिए यहां से दिक्कत हमारे को आएगी आएगी, तो हम लोग क्या है यहां राउंड पांच की जगह चार बार चलाओ आप।
क्यों सर? एक ही तो काम करना है।
कितना आ चुका है? पंद्रह काम हो चुका है ना। अच्छा वापस किसका नंबर आएगा? एक ही कार्य करवाना है, किसका नंबर आएगा? किसका? बी का। एक दिन में कितना काम करता है? एक ही करता है। कौन करेगा? बी। कुल मिला के कितने दिन हो गए? ग्यारह दिन में कितना काम हो चुका है? सोलह कार्य हो चुका है। कौन सा ऑप्शन होगा? डी ऑप्शन होगा।
अन्य अनय दस दिनों में कार्य को पांच बटा ग्यारह हुआ भाग करता है। अच्छा देखिए यहाँ पर पांच बटा ग्यारह भाग कितने दिनों में? दस दिनों में। कौन करता है? अनय। हल करेंगे तो पांच दूनी दस, गुणा करेंगे तो बाईस दिन। इसी प्रकार से यहाँ पर रोहन की बात करेंगे हम लोग। यहाँ पर रोहन पाँच बटा छः भाग कितने दिन में करता है? पंद्रह दिन में। पाँच ती पंद्रह, छः तिया अठारह, आर बराबर कितना? अठारह दिन में। बात क्लियर है? लेकिन रोहन ने कार्य पूरा होने से पाँच दिन पहले ही कार्य छोड़ दिया है। उन्होंने एक साथ कार्य किया था ए और ए और बी। ए कितने दिनों में? बाईस और बी अठारह दिनों में। एलसीएम लीजिए दोनों का, कितना आएगा? एक सौ अट्ठानवे। बाईस का भाग देंगे हम लोग नौ बार, अठारह का भाग देंगे ग्यारह बार। अब ये बोला गया है कि साथ में मिलकर कार्य किया पर पांच दिन पहले कौन छोड़ के चला गया? ए और बी दोनों साथ में मिलकर काम कर रहे थे, कितने दिनों तक किया नहीं पता। सही है। ए कौन है बताओ यहां पर? अनय। और बी क्या किसको माना है? रोहन को। किसको माना है? रोहन को बी माना है, ये ध्यान रखना। अब देखो यहां से मुझे बताओ यहां पर कौन कार्य छोड़कर जा रहा है पहले? रोहन। तो ये पांच दिन का कार्य कौन करेगा? अने। कौन करेगा? अने। तो पांच दिन में किया गया कार्य कितना होगा बताओ? अने के द्वारा। अने एक दिन में कितना करता है? नौ। तो नौ इंटू पांच कितना हो जाएगा? पैंतालीस कार्य हो जाएगा। पैंतालीस कार्य किसने कर लिया? अने ने। बच गया कितना कार्य?
एक सौ तिरपन।
एक सौ तिरपन। अरे एक सौ तिरपन शेष बच चुका है। शेष कितना बच चुका है? एक सौ तिरपन। एक सौ तिरपन को कौन करेगा बताओ?
ए और
एक सौ तिरपन को कौन करेगा? ए और बी। कितने समय में करेंगे देख लेते हैं। क्या आएगा बताओ?
एक सौ तिरपन।
वर्क अपॉन एफिशिएंसी होता है ना, वर्क एक सौ तिरपन, एफिशिएंसी कितनी है? ए और बी की कितनी है? बीस। ठीक है, तो पूछा भी यही है कि बताओ दिनों की संख्या ज्ञात करें जिसके बाद रोहन ने कार्य छोड़ दिया। रोहन ने कार्य छोड़ दिया उसके बाद में, है ना, तो पूछा यही है ना, दिनों की संख्या ज्ञात करें कि जिसके बाद रोहन ने कार्य छोड़ दिया, है ना।
छोड़ दिया।
तो दिनों की संख्या कितनी आएगी बताओ? इसके बाद रोहन ने कार्य छोड़ दिया था, कितने दिनों बाद में? एक सौ तिरपन बटे बीस। तो सही आंसर क्या आएगा?
सी ऑप्शन।
सी ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद रोहन ने कार्य छोड़ दिया था।
छोड़ दिया।
ए और बी अकेले एक कार्य को सात दिन और चौदह दिन में कर सकते हैं। ए और बी अकेले सात दिन और चौदह दिन में कर सकते हैं। एलसीएम कितना आएगा इनका? चौदह आएगा। सात दूनी चौदह, चौदह एकम। ए और बी एकांतर क्रम में करते हैं, पहले ए करता है और फिर बी करता है। बताओ दो दिन में कितना कार्य होगा? दो दिन में कितना कार्य हुआ? तीन कार्य हो चुका है। बताओ इस तीन का भाग देंगे तो कितनी बार ये राउंड चलाएंगे? चार बार ये राउंड चलेगा। कितने दिन हो गए बताओ? आठ दिन। आठ दिन में कार्य कितना हो गया? बारह। अब वापस नंबर किसका आएगा बताओ? ए का नंबर आएगा। ए बताओ एक दिन लगाएगा और एक दिन में कितना काम कर देगा? तो क्या कंप्लीट हो गया चौदह कार्य? कितने दिन लगे? नौ दिन लगे। तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा? ए ऑप्शन आ जाएगा। समान सुशांत सौ पुस्तकों को बांधने का कार्य बीस घंटे में कर सकती है। सुशांत तथा प्रगति साथ मिलकर अस्सी घंटे में छह सौ पुस्तकों को बांधने का कार्य कर सकती है। प्रगति अकेले साठ पुस्तकों को बांधने का कार्य कितने समय में पूरा कर सकती है? हमारे पास है यहाँ पर एम वन डी वन लगा सकते हैं, लगा सकते हैं ना। देखो यहाँ पर सुशांत सौ पुस्तकों को बांधने के लिए कितने घंटे लगाते हैं?
बीस घंटे।
सुशांत तथा प्रगति साथ मिलकर कितने घंटे में? अस्सी घंटे में। कितनी पुस्तकें?
छह सौ।
छह सौ पुस्तकों को बांधने का कार्य करती हैं। प्रगति अकेले, कौन कौन बताओ? प्रगति अकेले साठ पुस्तकों को बांधने का कार्य कितने समय में पूरा कर सकती है, ये पूछा गया है। आइए देख लेते हैं यहां से। चलिए प्रगति की पहले एफिशिएंसी चाहिए अपने को। बताओ एम वन डी वन बटे एम टू डी टू बटे डब्ल्यू टू। बताओ एम वन कितना? सुशान है एस, कितनी दिनों, कितने घंटों में, कितनी पुस्तकें? बताओ एम टू कितना? सुशांत प्लस प्रगति, कितने समय में? अस्सी घंटे में। कितनी पुस्तकें? छह सौ पुस्तकें। हम जो काटते हैं, वो जो कट रहे हैं वो तो काट देते हैं। बीस चौक अस्सी। क्लियर है क्या? चलिए दो से काटेंगे, दो दो तिया छः। क्लियर है क्या? तीन से गुणा करो कितना आया? तीन एस। ऐसे ही तो ऐसे ही है।
हाँ। हाँ सर।
तीन एस बराबर
दो S plus
two S plus two P. ये टू एस इस तरफ आके किसका होगा? माइनस का। वन एस बराबर टू पी। बताओ यहां पर क्या आएगी एफिशिएंसी? एस की दो, पी की एक। ठीक है, सुशांत की कितनी आई? सुशांत और प्रदीप की एफिशिएंसी दो अनुपात एक।
दो अनुपात एक।
ये तो एफिशिएंसी आई। अब बोला गया है कि प्रगति अकेले साठ पुस्तकों को बांधने का कार्य कितने समय में करेगी, कितने समय में करेगी। क्लियर है?
तो मुझे बताओ यहाँ पर, मुझे पता है यहाँ पर एम वन डी वन वापस लगा दूं मैं, बराबर M two D two upon W two. मैं जानता हूं यहाँ पर कि सुसान अकेले 20 घंटे में कितनी पुस्तकें बांध देती है, 100। इसी प्रकार से प्रगति अकेले कितने समय में 60 पुस्तकें बांध देगी, यही है सवाल। ठीक है, हमें एफिशिएंसी पता है इसकी कितनी है और पी की कितनी है। ठीक है, 20 पंजे 100, 5 से काटेंगे कितना, 12, 12 को गुणा कर देंगे हम लोग यहाँ, 12 दुना 24। तो ये डी का मतलब डी डे नहीं है, कितने में, हावर्स है, क्या है, हावर्स। तो कितने घंटे में बताओ, 24 घंटे में। आ गया क्या? ए बी और सी एक कार्य को क्रम से 15, 30 और 20 दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए बी सी कितने कितने, 15, 30 और 20 दिनों में कर सकते हैं। क्या आया बताओ, 15 चौकू 30 दूनी 20 तिया, क्लियर है। एक काम पूरा होने से एक दिन पहले काम छोड़ देता है, भी काम पूरा होने से 2 दिन पहले काम छोड़ देता है। दिनों की संख्या ज्ञात करो जो पूरे कार्य को करने के लिए आवश्यक है। अच्छा, शुरुआत में तीनों साथ में मिलके कर रहे थे, बताया नहीं गया यहाँ पर, ठीक है। कितने दिन कर रहे हैं ये भी नहीं पता। अब देखो यहाँ बी पहले छोड़ रहा है या ए पहले छोड़ रहा है, बी। तो बी पहले छोड़ रहा है तो इसका मतलब ए और सी के लिए काम कितने दिन का बच गया था, 2 दिन का। लेकिन इन्होंने जैसे ही 2 दिन की जगह कितने दिन काम किया बताओ, एक दिन ही काम किया। फिर कौन एक दिन का काम और बच गया था, 2 दिन का बचा हुआ था। इन्होंने एक दिन किया, फिर एक दिन का और बच गया था। तो एक दिन का जैसे काम बचा, फिर उसने किसने कहा बताओ, ए ने। ए ने क्या कहा कि मैं भी जा रहा हूं, चला गया, तो कौन बच गया, सी। तो बताओ ए और सी ने कितने दिन काम किया, एक दिन। और सी ने कितने दिन काम किया? क्या ये बात समझ में आई? ठीक है, तो देखिए यहां पर सी के द्वारा किया गया कार्य, efficiency into time, efficiency into time, यही होता है। बताओ एफिशिएंसी कितनी है,
तीन तीन
एफिशिएंसी कितनी होती है बताओ। एफिशिएंसी है मेरे पास 3 और टाइम कितना है, सॉरी टाइम कितना है 1, कितना हुआ कार्य 3। इसी प्रकार से ए और सी के लिए एफिशिएंसी कितनी है, ए और सी की 7, समय कितना, 10 कार्य कंप्लीट हुआ क्या, 10 कम कर दीजिए, शेष कार्य शेष कार्य, और ये जो कार्य किया होगा साथ में मिलके किया होगा सभी ने, लगने वाला समय ए बी और सी को लगने वाला समय बताओ, वर्क अपॉन एफिशिएंसी होता है, होता है कि नहीं होता है?
सात। चार।
वर्क कितना बचा हुआ बताओ, एफिशिएंसी ए बी सी की चार तीन सात और दो नौ, कितना आएगा बताओ। यहाँ पर टोटल टाइम पूछा है, टोटल टाइम, तो टोटल टाइम बताओ यहाँ पर पहले एक और एक कितने हो गए बताओ, दो, दो प्लस पचास बटे नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह और पचास अड़सठ बटे नौ। सही आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। ए और बी तीन सौ तीस रुपये के लिए एक कार्य करना आरंभ करते हैं। ए इसे ग्यारह दिनों में कर सकता है और बी इसे बाईस दिनों में कर सकता है। सी की सहायता से वे इसे छः दिनों में भी समाप्त कर सकते हैं। सी को उसके काम के लिए कितना भुगतान किया जाना चाहिए? ए और बी तीन सौ तीस रुपये के लिए कार्य करते हैं, ए कितने दिनों में कर देता है बताओ, और बी, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में पूछा ही जाता है, ये ध्यान रखना, ठीक है।
ग्यारह दिनों में बाईस दिनों में।
ए ग्यारह दिनों में और बी कितने दिनों में, बाईस दिनों में। बताओ ए बी सी की सहायता से इसे कितने दिनों में कर देते हैं? सी की सहायता से, ए बी ने सी की सहायता से इसे छह दिनों में ही कर दिया। क्या लेंगे बताओ इसका एलसीएम, क्या आ जाएगा एलसीएम? बाईस बाईस ग्यारह और तीन तैतीस, छियासठ आ जाएगा। ग्यारह का भाग दीजिए छः, बाईस तीस छियासठ, छः का भाग देंगे ग्यारह। क्या है ये एफिशिएंसी, क्या है ये वर्क, क्या है वर्क। अब बताओ यहां से सी की एफिशिएंसी और निकाल सकते हैं हम लोग। यहां सी की एफिशिएंसी, ए बी सी की एफिशिएंसी पता ही है आप लोगों को कितनी है, ग्यारह। कितनी है ग्यारह, माइनस ए और बी की कितनी है बताओ, नौ। तो सी की एफिशिएंसी कितनी आई, दो। एफिशिएंसी की बात कर रहे हैं, समय की बात नहीं कर रहे हैं। अब पूछा यह गया सी को उसके काम के लिए कितना भुगतान किया जाना चाहिए। बताओ तीन सौ तीस रुपये ए और बी के लिए है, तो एक व्यक्ति और आ जाएगा तो तीन सौ तीस रुपये फिर ए बी और कितने के लिए होगा, सी के लिए होगा, और तीनों की एफिशिएंसी कितनी है ग्यारह। तो क्या यानी तीन सौ तीस रुपये तीनों में बटेंगे तो ग्यारह अनुपात बराबर तीन सौ तीस, एक अनुपात बराबर तीस। तो बताओ सी को कितनी एफिशिएंसी मिली हुई है, तो बताओ दो अनुपात बराबर साठ, तो सी को कितने रुपए मिलेंगे बताओ, साठ रुपए। कौन सा आंसर आएगा, ए ऑप्शन आ जाएगा।
एक कार्य को ए और बी मिलकर 12 दिनों में, बी और सी 15 दिनों में, सी और ए मिलकर 20 दिनों में कर सकते हैं। ए बी सी एक साथ कार्य करते हैं तो उस कार्य को पूरा करने में आवश्यक दिनों की संख्या बताइए। ए और बी कितने दिनों में करते हैं बताओ? 12। बी और सी 15 दिनों में, सी और ए 20 दिनों में करते हैं। क्या आएगा एलसीएम इनका? 60 आएगा। एलसीएम क्या आएगा? बारह पंजे पंद्रह चुकू बीस तिया, एफिशिएंसी आ गई ये, कार्य आ चुका है ये। और बताएं यहाँ पर तीनों की एफिशिएंसी क्या आएगी, ए बी और सी की, सबको जोड़ देंगे हम लोग यहाँ पर पाँच चार और तीन बटे में दो, कितना आ जाएगा बताओ? बारह बटे दो यानी कितना आएगा? छः। समय निकालना है ए बी और सी को लगने वाला समय कैसे निकालते हैं? वर्क अपॉन एफिशिएंसी। कार्य कितना है, एफिशिएंसी कितनी है, कितना समय लगेगा? दस दिन, टेन डेज। कौन सा ऑप्शन आएगा? आ जाएगा क्या? आगे बढ़ो। राकेश एक कार्य को 45 दिनों में कर सकता है, मनोज उसी कार्य को 90 दिनों में कर सकता है। समान कार्य को पूरा करने में लगने वाला समय ज्ञात कीजिए यदि वे बारी बारी से एक कार्य को करते हैं तथा कार्य की शुरुआत कौन करता है? राकेश। राकेश कितने समय में कर सकता है? 45। मनोज कितने समय में? 90। एलसीएम कितना? 90। 15 का 45 का भाग देंगे दो, 90 का भाग देंगे एक। एफिशिएंसी पता है ही अपने को, वर्क पता है ही अपने को। अब बताओ पहले कौन करेगा बताओ? राकेश। बाद में कौन करेगा? मनोज करेगा। राकेश की एक दिन की कार्य करने की क्षमता है दो, मनोज की एक दिन की थी एक, तो कुल मिला के दो दिन में कितना कार्य हुआ? तीन कार्य हुआ। इसका भाग देंगे तो ये राउंड कितनी बार चलाएंगे हम लोग? ये राउंड कितनी बार चलाएंगे? तीस बार। तीस बार चलाएंगे तो यानी समय कितना लगेगा? साठ दिन। तो काम कितना कंप्लीट हो जाएगा? नब्बे कार्य हो जाएगा। करवाना भी इतना ही था तो समय कितना लगा? साठ दिन। ठीक है। राजू एक काम को दस घंटे में और राम उसी को पंद्रह घंटे में कर सकता है। राजू एक काम को दस घंटे में और राम उसी को पंद्रह घंटे में कर सकता है। यदि वे एक साथ मिलकर कार्य करते हो काम को कितना समय लगेगा? एक साथ मिलकर कार्य करते हैं, एलसीएम कितना? तीस, दस तिया तीस, पंद्रह दुना क्या आई बताओ? एफिशिएंसी। क्या आई? एफिशिएंसी। और ये क्या आया बताओ? वर्क। क्या आया बताओ? वर्क। अब बताओ यहाँ दोनों मिलके कर रहे हैं, राजू और राजू और राम, राजू और राम। बताओ यहाँ वर्क कितना है, एफिशिएंसी दोनों की कितना समय? छः घंटे। कौन सा आएगा? डी ऑप्शन आ जाएगा। बीस महिलाएं एक काम को सोलह दिन में कर सकती है, सोलह पुरुष इसे पंद्रह दिन में कर सकते हैं। एक पुरुष और एक महिला की कार्य क्षमता का अनुपात क्या होगा? ये सिंपल सा तरीका, एम वन डी वन बराबर क्या लगाएंगे?
बताओ बीस महिलाएँ कितने दिनों में? बताओ सोलह पुरुष कितने दिनों में? पंद्रह दिनों में। यहाँ से हम लोग यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर काट लेंगे सोलह से सोलह, पाँचों का बीस, पाँच ती पंद्रह। कितनी महिलाएँ बताओ? चार महिलाएँ। और कितनी बच गए? तीन पुरुष। बताओ महिलाओं की एफिशिएंसी और पुरुष की एफिशिएंसी। बताओ पुरुष और महिलाओं की एफिशिएंसी। पहले किसके लिए बोला? पुरुषों के लिए। पुरुष की एफिशिएंसी कितनी है? चार। महिलाओं की तीन। क्या आंसर आएगा? ए ऑप्शन आ जाएगा क्या? यही है एक दिन में कार्य करने की क्षमता। पी और क्यू मिलकर एक कार्य को 21 दिनों में कर सकते हैं। क्यू अकेले इसे चौरासी दिनों में कर सकता है। यदि क्यू प्रतिदिन एक दिन में दो गुना कार्य करता है, एक दिन में कितना कार्य करता है? दोगुना कार्य करता है। पी और क्यू मिल मिलकर लगभग कितने दिनों में कार्य पूरा करेंगे? मुझे पता है पी और क्यू कितने दिनों में करते हैं और क्यू कितने दिनों में? चौरासी दिनों में। एलसीएम कितना आएगा? चौरासी आएगा। इक्कीस का भाग दो, चौरासी का भाग दो, बताओ पी की एफिशिएंसी कितनी आएगी? पी की एफिशिएंसी चार माइनस एक कितना आएगा बताओ? तीन आ जाएगा क्या? कितना आ जाएगा? चार माइनस एक कितना आ जाएगा? तीन। ठीक है, ये आ जाएगी किसकी आ जाएगी? पी की एफिशिएंसी आ जाएगी। लेकिन पी का बोला गया है कितने समय, सॉरी ये तो पी की आई है, क्या बोला गया है? पी की एफिशिएंसी आ गई। क्यू का क्या बोला गया है? दुगना। एफिशिएंसी अभी कितनी है? एक। पहले एक था, अब कितना कर दूं बताओ? दो। तो कार्य करने की क्षमता एक दिन में कितनी हो गई बताओ? एक दिन में कितनी हो गई? दो हो गई। और इसकी कितनी है? तीन। और नई एफिशिएंसी आ गई ना, पी की एक दिन में कार्य करनी, ये एफिशिएंसी है, ये ध्यान रख लेना। क्या है ये? एफिशिएंसी है। ये पी की और ये क्यू की। क्यू की पहले एक थी लेकिन कितनी हो गई? दो। दोनों को मिला के लगने वाला समय वर्क अपॉन एफिशिएंसी ऐसे ही करते हैं। वर्क कितना? चौरासी, एफिशिएंसी तीन प्लस दो कितना हो जाएगा? चौरासी बटे पाँच। कितना आएगा बताओ? सोलह पॉइंट आठ। तो कितना हो जाएगा? सेवनटीन डेज, लगभग लगभग सेवनटीन डेज हमारे पास आंसर आएगा। एक सवाल और है, नौ दिनों में तीन बटा चार, ये क्या है? तीन बटा चार कार्य कितने दिनों में बताओ? नौ दिनों में। काटते हैं हम लोग यहाँ तीन तिया नौ, चार ती बारह, कितना? बारह दिनों में। सही है। बी की बात करते हैं तो क्या होगा? बी की बात करते हैं तो बी दो बटा पाँच कार्य कितने दिनों में? बारह दिनों में। तो एल सी दो का भाग देंगे छः, पाँच से गुणा करेंगे तो बी को कितना लगेगा? तीस दिन। इसी प्रकार से तीनों साथ में मिलकर साठ बटे ग्यारह दिनों में संपूर्ण कार्य पूरा करते हैं। तीनों साथ में मिलकर, है ना, सी की सहायता से तीनों साथ में मिलकर, अच्छा सी की सहायता से करते हैं। तो मुझे बताओ ए बी और सी तीनों साठ बटे ग्यारह दिनों में ही कर लेते हैं, ये तो पहले ही दे रखा है, ये तो साठ बटे ग्यारह दिनों में कर लेते हैं, समय ही दे रखा है। ठीक है, आइए अब शुरू कर लेते हैं हम लोग। यहाँ ए कितने समय में कर सकता है? बारह, बी तीस, ए बी सी
साठ बटे ग्यारह।
साठ बटे तीनों का एलसीएम ले लें क्या, साठ ही आएगा। अच्छा दस बारह का भाग देंगे, तीस का भाग दो, साठ का भाग दो, एक को ग्यारह से गुणा करो ग्यारह। अब बताओ यहाँ से एफिशिएंसी किसकी चाहिए? सी की। सी की एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे? ग्यारह में से क्या घटाऊंगा? ए और बी की घटा दो, सात, कितनी आ जाएगी? पाँच, कितनी आ जाएगी? चार। सी की यह आ जाएगी, क्या आ जाएगी? एफिशिएंसी। ठीक है, अब पूछा यह गया कि तीन सौ तीस रुपये कमाते यदि धन को किए गए कार्य के अनुपात में बांटा जाता है तो सी के हिस्से में ए के हिस्से से अंतर बताइए। सी का और ए का अंतर, सी का और ए का अंतर बताओ। सी की एफिशिएंसी चार, ए की एफिशिएंसी पाँच, तो बताओ अंतर कितना आया? अंतर अंतर एक एफिशिएंसी का अंतर आया कि नहीं आया? अब हम देख लेते हैं कि टोटल क्या अनुपात कितना है, ग्यारह अनुपात बराबर टोटल रुपए कितने हैं? तीन सौ तीस रुपए। एक अनुपात बराबर कितना आएगा? तीस। तो वास्तव में अंतर भी कितना है? एक एफिशिएंसी है, एक अनुपात ही है, तो सही आंसर क्या आएगा? बी ऑप्शन आ जाएगा। रमेश और सुरेश एक कार्य को क्रम से दस दिन और बारह दिन में कर सकते हैं। पहले दिन रमेश और दूसरे दिन कौन करता है? सुरेश। रमेश और सुरेश, रमेश दस दिन में और सुरेश बारह दिन में करता है। बताओ दोनों का क्या लिया जाएगा? एलसीएम कितना आएगा? साठ, दस छह की साठ, बारह पंजे साठ, क्या आई बताओ? एफिशिएंसी। अब दोनों कैसे कैसे कार्य करते हैं? एक दिन छोड़कर एक दिन। पहले कौन कर रहा है बताओ? रमेश। कितना कार्य? छः। सुरेश कितना? पाँच। दो दिन में कितना? दो दिन में कितना? ग्यारह कार्य। दो दिन में ग्यारह। क्लियर है क्या? अच्छा मुझे बताओ यहाँ से दो दिन में कार्य ग्यारह कार्य करता है तो ग्यारह का भाग दो कितने राउंड होंगे? कितना, कितने दिन में? कितना? पचपन कार्य। कितना कार्य? पचपन कार्य। क्लियर है क्या? अच्छा दस दिन में पचपन कार्य हो चुका है। अब वापस किसका नंबर आएगा?
रमेश का। और रमेश क्या बोल रहा है, मैं तो एक दिन में छः कार्य करूंगा, करना कितना है? पाँच। समय कैसे निकालते हैं? वर्क अपॉन एफिशिएंसी। कार्य कितना बचा हुआ है? पाँच। एफिशिएंसी कितनी है? छः। तो समय कितना लगा? पाँच। तो मेरे पास पूरा समय क्या लगेगा? दस सही पाँच बटे छः दिन। यही लगेंगे क्या? दस सही पाँच बटे छः दिन। कौन सा आंसर आएगा? डी ऑप्शन आ जाएगा। अनिल और बबलू दिए गए कार्य को पचास दिनों में कर सकते हैं। अनिल और बबलू कितने दिनों में कर सकते हैं? बबलू और कैंडी कितने दिनों में कर सकते हैं? अनिल और बबलू कितने दिनों में? अनिल, बबलू और कैंडी कितने दिनों में? तीस दिनों में कर सकते हैं। एलसीएम कितना आएगा इनका? तीन सौ एलसीएम ले लेते हैं। चलो कितना बार जाएगा बताओ? छः बार। कितनी बार जाएगा? पाँच बार। कितनी बार जाएगा? दस बार। अब बताओ यहाँ पर किसकी एफिशिएंसी नहीं पता? यहाँ पर किसी की नहीं पता अभी तो। ए और बी की पता है, बी और के की पता है, ए बी के की पता है। सबसे पहले हम लोग ए बी के में से बी और के की घटा देते हैं। बी और के की घटाएंगे तो ए की एफिशिएंसी आ जाएगी क्या? ए की एफिशिएंसी आ जाएगी, आ जाएगी ना? क्या आएगी बताओ ए की efficiency? A plus B plus K, ये घटाएंगे, इसमें से बी प्लस के की घटा दो। ए प्लस बी प्लस के की कितनी है? दस, इसमें से पाँच घटाओ कितनी आई? पाँच। अब बताओ ए और बी की एफिशिएंसी कितनी है? छः, इसमें से किसको घटा दूंगा बताओ? बी की चाहिए ना, ए की घटा दो। छः में से किसको घटाऊं? पाँच को। अरे नहीं समझे क्या? कितना आएगा बताओ? ये क्या आई है बताओ? एफिशिएंसी। लगने वाला समय बी को वर्क अपॉन टाइम, वर्क कितना है? तीन सौ। Efficiency sir work upon efficiency, efficiency कितनी है? एक। कितना आएगा बताओ? तीन सौ दिन। इस प्रकार से आज की क्लास को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। चलिए मिलेंगे हम लोग अगली क्लास के अंदर। चलिए थैंक यू सो मच। हंसते रहिए, खेलते रहिए, मुस्कुराते रहिए। एक बात और, चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिए। <laughs>
लाइक।
लाइक के लिए तो बोलिए।